ये पेपर 1 बायोलॉजी का क्लास 10 का सॉल्यूशन है, जिसमें कि पहला क्वेश्चन मैं आपके सामने हूँ कि जो ये जो प्रोसेस दिखाई जा रही है फूड डाइजेशन की, उसमें पहला पॉइंट क्वेश्चन में रखा है उसने कि जो डाइजेशन है, which part of the digestive system does point B to point C represent. So आप जब मैच करेंगे बी और सी के बीच में कोई डाइजेशन नहीं हो रहा है, एकदम फ्लैट है। तो आप जानते हैं कि ऑप्शंस में देखिए, स्टमक में होता है डाइजेशन, इसोफेगस में नहीं होता, दूसरे में इसोफेगस उसमें होता है और डी में नहीं होता है। अगर देखा जाए फ्लैट तो नहीं होता। अब इसके बाद एक और ऑप्शन मैच कराना है कि ऑप्शन बी, यानी which component of food broken down from A to B. अब इसमें सीधी सीधी बात है कि सबसे पहला इनिशियल लेंगे वो, क्योंकि स्टार्टिंग ही उसी से हो रही है, तो कार्बोहाइड्रेट होगा, प्रोटीन उसके साथ मैच नहीं करेगा, फैट मैच नहीं करेगा और इसोफेगस ग्लूकोज मैच नहीं करेगा उसके साथ में। तो इसका आंसर होगा B. Okay, question number 2, biological organisation. तो जो ऑर्गेनाइजेशन होता है, यानी कि जो हमारी बॉडी जिस तरीके से हम देखते हैं या जो एनिमल्स को कैटेगराइज किया जा रहा है, तो किस बेसिस पे करते हैं, तो इन सभी बेसिस के आधार पे करते हैं। नंबर ऑफ प्रोसेस, कैसे कैसे वो बन के आ रहा है, डिग्री ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी, यानी कि वो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है या उसकी बॉडी में ऑर्गेनाइजेशन किस लेवल का है, सेलुलर है, टिश्यू लेवल है, ऑर्गन लेवल है, वो सब चीज़ें। और रेगुलेटरी फंक्शन, जैसे हमारी बॉडी में जो भी रेगुलेटरी फंक्शंस होते हैं उन सभी को इंक्लूड करेंगे, जैसे रेस्पिरेशन, डाइजेशन, एक्सक्रीशन, वो सारे फैक्टर्स। तो ये ऑल ऑफ these इसका आंसर आएगा। Which cell provide translocation of food in plants? So you all know that translocation food plants के फ्लोएम के द्वारा होता है। फूड बनता है लीफ में, जो कि नीचे तक आता है फ्लोएम के द्वारा, ठीक है। सरप्लस फूड ऑफ प्लांट, यानी कि जो एक्स्ट्रा फूड बनता है वो कहाँ स्टोर किया जाता है। नॉर्मली फूड तो जो भी होता है थोड़ा अगर है तो लीफ वगैरह में स्टोर किया जाएगा, और अगर वो और भी ज़्यादा है तो पैरेन्काइमा में स्टोर किया जाएगा। अब आप सभी को ये बात याद रखिए, जितना भी सॉफ्ट पल्पी पार्ट होता है, सॉफ्ट पार्ट होता है प्लांट का, वो सब पैरेन्काइमा होता है। जहाँ उसको लीफ में भी कहते हैं, कुछ फ्रूट भी आप कह सकते हो पैरेन्काइमा ही है, क्योंकि फ्रूट का पल्प में भी पैरेन्काइमा होता है। Next question 5, intake of liquid material. तो जानते हैं कि फूड अगर दो प्रकार से लेते हैं सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म, solid food को फैगोसाइटोसिस कहते हैं, लिक्विड फूड को पिनोसाइटोसिस कहते हैं। Growth is an, yes you know that, आपको कि पता होगा कि जो रिवर्सिबल इंक्रीज हो नहीं सकता, क्योंकि इंक्रीज होके फिर रिवर्स आना ये बात सही नहीं है।
बी आंसर रिवर्सिबल डिक्रीज, ये भी नहीं हो सकता। सी इरिवर्सिबल डिक्रीज, ये भी बिल्कुल भी नहीं हो सकता। और डी आंसर करेक्ट है क्योंकि इरिवर्सिबल इंक्रीज होगा वो, यानी कि वो इंक्रीज तो करेगा पर वो वापस नहीं आ पाएगा, तो ये इसका आंसर होगा। सेवेंथ है mitochondria is self replicating due to presence of, so DNA and ribosome. और ये डीएनए जेनेटिक डीएनए नहीं होता है सेल का, माइटोकॉन्ड्रिया के लिए खुद का होता है और ये उसे उसका सेल्फ रेप्लिकेट करने में हेल्प करता है, इसीलिए इसको हम लोग सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनल के नाम से भी बुलाते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को। Eighth question, sunlight is trapped by dash part of the chloroplast. So it is not a direct question, थोड़ा इनडायरेक्ट पूछा गया है। आप जानते हैं कि लाइट क्लोरोफिल एब्जॉर्ब करता है। अब क्लोरोफिल कहाँ है? थाइलाकोइड में, ये बात आपको पता होनी चाहिए। थाइलाकोइड कहाँ है? थाइलाकोइड क्या होते हैं? ग्रैनम क्या है? मतलब ए आंसर जो ग्रैनम दिया गया है वो क्या है? ग्रैनम is a stack, मतलब एक तरीके से कलेक्शन ऑफ थाइलाकोइड्स है। That's why it is a A answer. Question number 9, amylase. So आप सभी को पता ही होगा कि अमाइलेज एक एंजाइम है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। Lichen is a symbiotic relationship between, lichen मतलब दो लोगों का सिम्बायोटिक रिलेशन है जिसमें फंगी और एल्गी पाए जाते हैं, जिसमें फंगाई शेल्टर देता है, वाटर और मिनरल देता है, एल्गी उसे फोटोसिंथेसिस करके न्यूट्रिशन देता है। RH factor is very, अब देखिएगा ध्यान से इस बात को कि RH जो था पहले के समय में लोग ए वाले का ब्लड ए वाले को देने के बाद भी मर जाते थे, तो उसका रीज़न पता चला तो क्या था कि एक ब्लड में, एक प्लाज्मा में एक अलग से प्रोटीन पाया जाता है, and that protein give a special quality to the blood, so that कि अगर वो है तो हम मतलब उसके लिए फिर हमने प्लस और माइनस की कैटेगरी निकाली कि ए प्लस और ए माइनस। अब ये देखिएगा कि ये देखा कहाँ गया था, तो रेहिसस नाम से एक बंदर था, मंकी की स्पीसीज थी, उसमें ये देखा गया, इसलिए इसको कंसीडर किया जाता है RH के नाम से। Protein after digestion are converted into amino acids, yes, या आप ये भी कह सकते हैं कि अमीनो एसिड से प्रोटीन बनते हैं, है ना, तो डाइजेशन के बाद प्रोटीन अमीनो एसिड में ही टूटेगा। ब्लड जो है वो प्लाज्मा में पाया जाता है, मतलब ब्लड में जो फ्लूइड मीडियम है वो प्लाज्मा है, तो जितने भी ब्लड के पार्ट्स होते हैं, सेल्स वगैरह होती हैं, वो सभी की सभी प्लाज्मा में पाई जाती हैं। और जो गैप, अगला क्वेश्चन है 14 question, gap between two neurons are called, so answer B होगा साइनैप्स। यस, दो न्यूरॉन्स के बीच के कनेक्शन को साइनैप्स कहते हैं, जिससे कि इंफॉर्मेशन एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में पहुंच पाती है। Thank you बेटा, ओके बाय।